हाँ सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग बात करने वाले हैं how to prepare quant section for DUJAT। अगर आप BBA, BMS और BBE के एस्पायरिंग स्टूडेंट हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए, अगर आप DUJAT entrance exam देने वाले हो इस साल, अगले साल कभी भी, तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज हम बताएंगे कि जो quants का आपका सेक्शन होता है उसको आप किस तरह से प्रिपेयर कर सकते हो DUJAT के लिए। और इसके साथ साथ देखिए आज की जो वीडियो है वो एक्सप्लेन करेंगे सौरभ कोठारी सर, क्योंकि जो हमारा क्रैश कोर्स है जिसमें हम स्टूडेंट्स की प्रिपरेशन करवाते हैं DUJAT की, वो पूरा क्रैश कोर्स जो है वो डिजाइन किया है सौरभ कोठारी सर ने ही। और सौरभ कोठारी सर जो है DUJAT के टॉपर रह चुके हैं, शहीद सुखदेव कॉलेज से पास आउट स्टूडेंट हैं, तो वही आपको परफेक्टली एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरह से आपको quants अपनी प्रिपेयर करनी है। तो चलिए, अ, वीडियो शुरू करते हैं।
Hello friends, welcome to Tal Education. ये वीडियो स्पेशली उन बच्चों के लिए है जो DUJAT को टारगेट कर रहे हैं। भाई आपको पता है DUJAT में चार सेक्शंस आपके आते हैं, quantitative aptitude, verbal ability, logical reasoning and business awareness. तो आज की जो ये वीडियो है इसमें मैं बताने वाला हूं जो आपका quants का सेक्शन है, जो आपका मैथ्स का सेक्शन है, उसे पूरा कैसे टैकल करना है, क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, किस तरह से आपको पढ़ना चाहिए जिसके थ्रू हर एक टॉपिक पे आपकी कमांड बन जाए, एंड मैंने अपने टाइम पे क्या क्या चीजों पे ध्यान रखा था जिसके थ्रू मैं इस एग्जाम को क्रैक कर पाया था। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले अगर मैं सब्जेक्ट की बात करूं तो भाई quants में क्या होता है ना, सबसे ज्यादा सिलेबस होता है, सबसे ज्यादा टॉपिक्स होते हैं, तो बच्चों को डर लगता है यार मैथ्स हम कैसे कंप्लीट करेंगे। तो मैंने क्या किया, आपके पूरे सिलेबस को फाइव टू सिक्स मॉड्यूल्स में डिवाइड कर दिया है। अगर हम DUJAT के पिछले प्रीवियस ईयर्स के पेपर का एनालिसिस करें तो हमें पता चलता है यहाँ पे ना दो तरह से आपका मैथ्स आता है। एक तो बेसिक मैथ्स आता है जो अप टू टेंथ क्लास का होता है, एंड देन आपका आता है हायर मैथमेटिक्स जिसमें आपका ट्वेल्थ क्लास का मैथ्स आता है। ठीक है, तो अगर आप पेपर का रेशो देखोगे तो फोर्टी सिक्सटी रहता है, कभी सिक्सटी फोर्टी रहता है, कभी फिफ्टी फिफ्टी रहता है। तो भाई जो आपके फर्स्ट थ्री फोर मॉड्यूल्स हैं उसमें से आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे, एंड देन आपका जो फोर्थ फिफ्थ सिक्स मॉड्यूल्स हैं इसमें से आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे। तो हर एक टॉपिक हमें करके जाना है। तो अरिथमेटिक की बात करूँ तो सबसे पहले एक टॉपिक आता है अरिथमेटिक, जहां पे आपके टॉपिक्स होते हैं time and work, pipes and cistern, averages, percentages, ratio and proportion, profit loss and discount, mixture and alligation, simple and compound interest, time speed distance. तो ये सारे टॉपिक्स आपने बचपन में पढ़े हुए हैं। अगर आप इन टॉपिक के कॉन्सेप्ट को एक बार रिवाइज कर लो, इसके टॉपिक्स को देख लो, क्या क्या कॉन्सेप्ट्स हैं, क्या क्या इसमें टाइप ऑफ क्वेश्चंस बन सकते हैं, एंड एक बार प्रैक्टिस कर लो तो यहाँ पे आपकी कमांड काफी अच्छी बन जाती है। उसके बाद जो आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है वो है नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम में क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कॉन्सेप्ट्स, फ्रैक्शंस के ऊपर, फैक्टर्स के ऊपर, फिर HCF and LCM, divisibility rule की ये नंबर इससे डिवाइड हो सकता है कि नहीं हो सकता, फिर यूनिट डिजिट का क्वेश्चन आता है कि अगर इसकी पावर ये है तो बताओ इसकी यूनिट डिजिट क्या होगी, मैक्सिमम पावर का क्वेश्चन बनता है, ट्रेलिंग जीरोस का होता है, रिमाइंडर थ्योरम का क्वेश्चन बनता है, उसके बाद आपका बेस सिस्टम एंड सर्च के क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, फिर आपका ज्योमेट्री सेक्शन आता है। ज्योमेट्री में पहले तो आपका सॉलिड ज्योमेट्री हो जाता है, ट्रायंगल, सर्कल्स, क्वाड्रिलेटरल्स, पॉलीगॉन्स। इसके अलावा भाई आप क्वेश्चंस देखते हो एग्जाम में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से, मेंसुरेशन से, ट्रिग्नोमेट्री से, ट्रिग्नोमेट्री हाइट एंड डिस्टेंस से। देन ये जो तीन मॉड्यूल्स है ये आपका एक तरह से कह सकते हो अप टू टेंथ आपने सारी चीजें पढ़ी हुई हैं। ठीक है, देन आपका मॉड्यूल फोर फाइव सिक्स आता है जिसको हम बोलते हैं algebra, modern maths and higher maths. ये थोड़े से एडवांस टॉपिक्स होते हैं। एग्जाम में सारे के सारे टॉपिक्स आपको पढ़ के जाने, कभी ये मत सोचना कि ये वाला टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वाला ये है, क्योंकि एग्जाम में क्या आ जाए ये हमें नहीं पता। और जनरली देखा गया है पेपर में ना इवनली डिस्ट्रीब्यूशन होता है, मतलब हर एक टॉपिक से आप एक दो एक दो क्वेश्चंस देखोगे, ठीक है। तो अगर हम एल्जेब्रा की बात करें तो एल्जेब्रा में आपको आइडेंटिटीज पढ़नी होती है, जितनी भी आपकी एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज होती हैं, उसका लीनियर इक्वेशन के क्वेश्चंस होते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के क्वेश्चंस होते हैं, हाई ऑर्डर इक्वेशन के क्वेश्चंस बनते हैं। देन रूट के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, स्पेशल रूट्स क्या होता है, स्पेशल इक्वेशन को कैसे सॉल्व किया जाता है, उसका integral solution, maxima and minima, फिर इनइक्वालिटीज एंड लॉग। तो ये टॉपिक्स आपके एल्जेब्रा के अंदर बन जाते हैं। उसके बाद आपका मॉडर्न मैथ्स बनता है जिसमें आपका सेट थ्योरी, वेन डायग्राम्स आ जाता है, सीक्वेंस एंड सीरीज जिसको आप एपी, जीपी, एचपी के नाम से भी जानते हो। उसके बाद आपका परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन जो आपने क्लास इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, देन प्रोबेबिलिटी जो अगेन आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, देन आपका फंक्शंस आता है, ठीक है। हायर मैथ्स में आपकी कोर जो ट्वेल्थ वाली मैथमेटिक्स होती है, रिलेशंस एंड फंक्शन हो गया, डिफरेंशिएशन हो गया, इंटीग्रेशन हो गया, application of derivatives, then application of integration, vectors and three D and matrices. तो ये जो आपके पूरे के पूरे टॉपिक्स हैं ये आपके क्वांट सेक्शन में आते हैं। तो ये आपका मेजर पूरा का पूरा मैं बोल सकता हूँ एक ब्रॉड कवरेज है सिलेबस की। इसके बाहर आप देखोगे ज्यादा कुछ नहीं आएगा, मोर और लेस सारी चीजें आपके पूरे के पूरे एग्जाम में इसी सिलेबस से कवर हो जाएंगी। अब क्वेश्चन ही निकल के आता है सर सिलेबस में हमें बहुत डिटेल क्लैरिटी मिल गई है, टॉपिक्स हमें पता चल गए, इसकी प्रिपरेशन कैसे करें। तो Quants पढ़ने के लिए जो मैंने अपनी स्ट्रेटजी फॉलो की थी जिसके थ्रू मैं DUJAT क्रैक कर पाया था और जो मैं आपको भी रिकमेंड करूंगा, एंड काफी सारे स्टूडेंट इस स्ट्रेटजी को फॉलो करके अपने एग्जाम को क्रैक कर पाए। तो सबसे पहला स्टेप आपको अपने बेसिक्स को बिल्ड करना है। बिल्कुल ये गलती मत करना कि मैं डे वन पे ही शॉर्टकट सीखने लगूं, ट्रिक सीखने लगूं, मैं अपने क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व करने लगूं। नहीं, अगर आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग नहीं होगा ना तो आप कितने भी शॉर्टकट सीख लो, आपका कॉन्फिडेंस कभी भी उस टॉपिक पे नहीं बन पाएगा। तो आपको सबसे पहले कॉन्फिडेंस गेन करना है, कॉन्सेप्ट को सीखना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप परसेंटेज टॉपिक पढ़ रहे हो तो परसेंटेज टॉपिक में क्या क्या कॉन्सेप्ट होते हैं, किस तरह से परसेंटेज चेंज निकाला जाता है, फाइनल वैल्यू इनिशियल वैल्यू में क्या रिलेशन होता है, क्या टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस बन सकते हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ कांस्टेंट क्या होता है। तो हर चीज जब आपको पता होगी देन आपको ये लगेगा हाँ यार मुझे टॉपिक तो क्लियर हो गया। इसके बाद हर एक टॉपिक के जो भी टॉपिक आप पढ़ रहे हो, जैसे मान लो आज आपने परसेंटेजेस पढ़ा, उसके कॉन्सेप्ट को सीखा, अब उसके ऊपर आपको एटलीस्ट 50 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। 50 क्वेश्चन जब आप सॉल्व करोगे ना तो उससे क्या होगा, आपका easy level, moderate level, advance level, सारा लेवल भी कवर अप हो जाएगा। साथ में आप हर एक टाइप के क्वेश्चन से फेमिलियर हो जाओगे, किस टाइप के मैक्सिमम क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस का आपको बहुत इन डेप्थ आइडिया हो जाएगा, जिसके थ्रू चाहे किसी भी तरह की वर्ड प्रॉब्लम हो आप उसको अंडरस्टैंड करके बेटर तरीके से अप्रोच कर पाओगे। जब आप हर टॉपिक पे 50 क्वेश्चंस कर लोगे तो अब आपका कॉन्फिडेंस गेन हो चुका है, अब आपकी टॉपिक के ऊपर कमांड बन चुकी है। अब हमें डिफरेंट अप्रोचेस को सीखना है। जब आप ये 50 क्वेश्चंस कर रहे होगे उस टाइम आपको देखना है क्या आप डिफरेंट अप्रोचेस से उन क्वेश्चन का बेटर सॉल्यूशन निकाल पा रहे हो या जल्दी सॉल्यूशन निकाल पा रहे हो। यहाँ पे आप शॉर्टकट्स को सीख सकते हो, शॉर्टकट्स लगा सकते हो, ट्रिक्स अप्लाई कर सकते हो कुछ ना कुछ। कभी-कभी ऑप्शन अप्रोच होती है कि आपको क्वेश्चन में चार ऑप्शन दे रखे हैं, उन ऑप्शंस को पुट करके आप जल्दी आंसर निकाल लेते हो। कभी-कभी एलिमिनेशन अप्रोच होती है, आपको पता होता है यार ये जो मेरा आंसर आएगा ना ये एक पॉजिटिव वैल्यू आएगी, तो नेगेटिव वाले अगर ऑप्शन है तो उनको एलिमिनेट कर दो। देन कभी-कभी हम अप्रोक्सीमेशन से सॉल्व कर लेते हैं, एग्जैक्ट वैल्यू ना रख के हम क्वेश्चन में अप्रोक्सीमेट वैल्यू रख लेते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है इसके अराउंड हमारा आंसर होगा और वो वाला ऑप्शन हम टिक कर देते हैं। या फिर सब्स्टिट्यूशन अप्रोच होती है, आप वैल्यूज को पुट करके देखते हो कि इस वैल्यू पे क्या आंसर आ रहा है और उसके आसपास का ऑप्शन को फाइंड आउट करते हो। तो यहाँ पे आप डिफरेंट अप्रोचेस सीख के अपनी स्पीड को भी फास्ट कर सकते हो एंड आपका जो एक्यूरेसी लेवल है वो भी बेटर हो जाएगा। जब आपने स्टेप थ्री तक फॉलो कर लिया, उसके बाद अब आपने अपने पूरे quan सिलेबस में बेसिक्स भी सीख लिए हैं, फेमिलियर ऑफ क्वेश्चंस भी ट्राई कर लिए हैं, डिफरेंट अप्रोचेस भी सीख लिए हैं। लेकिन एग्जाम में ना कभी भी ऐसा नहीं होता कि एक पर्टिकुलर टॉपिक से क्वेश्चन आए, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि वो क्या करता है एग्जामिनर तो शफल करके क्वेश्चन देता है, वो आपको ये तो बोलेगा नहीं कि ये क्वेश्चन टाइम स्पीड डिस्टेंस का है या फिर ये क्वेश्चन मैक्सिमम मिनिमा का है। आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, आपको फिगर आउट करना होगा इस क्वेश्चन में कौन सा अप्रोच लगाना है। इसके लिए बड़ा हेल्पफुल रहता है सेक्शनल टेस्ट। सेक्शनल टेस्ट में क्या होता है, आपने दस पंद्रह टॉपिक्स के मिक्स करके क्वेश्चंस जो है उनको सॉल्व कर लिया, तो आपके पोर्टल पे या फिर आप जहां से प्रैक्टिस करो वहां पे सेक्शनल टेस्ट आपको मिल जाते हैं, जहां पे आप इवेंचुअली क्या करते हो, जैसे कुछ क्वेश्चन परसेंटेज के, कुछ रेशो के, कुछ मैक्सिमम मिनिमम के, कुछ लॉग के, कुछ रिलेशन फंक्शन के, कुछ परमुटेशन कॉम्बिनेशन के, कुछ एल्जेब्रा, कुछ नंबर सिस्टम, तो हर एक टॉपिक से एक दो एक दो क्वेश्चन होते हैं। देन आपको एक अंडरस्टैंडिंग मिलती है कि अगर आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चन थ्रो कर दिए जाएं तो वो कौन से क्वेश्चन है जो आप सही कर सकते हो। देखो जितने भी एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं ना, उसमें आपको सारे क्वेश्चन नहीं करने होते हैं, आपको वो क्वेश्चंस करने होते हैं जो आपको बिल्कुल सही आते हैं मिनिमम पॉसिबल टाइम में। तो जब आप सेक्शनल टेस्ट देते हो तो आपकी जो वो प्रॉब्लम है कि आपको एक क्वेश्चन में कभी-कभी स्टक हो जाते हैं, हमारे ईगो हर्ट हो जाता है, नहीं हम तो इसको सॉल्व करेंगे, और उसके चक्कर में बहुत ज्यादा टाइमर वेस्ट हो जाता है हमारा, या फिर टाइमर बेस्ड जब आपके सामने टेस्ट चलते हैं तो आप एक डीमोटिवेट हो जाते हो, आपका पैनिक बटन ऑन हो जाता है कि वो टाइमर जो है उसकी वजह से आप आते हुए क्वेश्चन भी गलत कर देते हो, तो वो सारी चीजें आपकी यहाँ पे सॉल्व हो जाएंगी। तो ये भाई आपकी quants में एक अप्रोच रहनी चाहिए जिसके थ्रू आप देखोगे इन एंड आउट आपकी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन हो चुकी होगी। ठीक है, तो अगर आप ये सारी चीजें खुद कर रहे हो वेल एंड गुड है, आप खुद कर सकते हो। अगर आप इस पूरे कोर्स को इसी ऑर्डर में एक स्ट्रक्चर के थ्रू करना चाहते हो, ये तो मैंने आपको quants बताया, इसी तरह से Verbal, LRDI, जी के पूरा का पूरा सेक्शन का हमारा कोर्स है जिसमें हम आपको 150 आवर्स की वीडियोस देते हैं जो आप अपने laptop में या फिर अपने एंड्रॉइड डिवाइस में चला सकते हो। इसके साथ ही हम आपको 30 फुल लेंथ mocks भी देते हैं, आपको DUJAT के mocks, उसके अलावा जितने भी अदर एग्जाम्स होते हैं BBA, BMS, IPMAT के उसके mocks मिलते हैं विद सॉल्यूशंस। साथ में आपको topic wise असाइनमेंट्स मिलते हैं वहां पे पोर्टल पे, जो भी टॉपिक आप वीडियो लेक्चर देख रहे हो पोर्टल पे जाके उनके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लो and you are good to go. तो एक पूरा सिस्टमैटिक तरीके से आपके लिए कोर्स बनाया गया है। तो अगर आप इस कोर्स में एनरोल करना चाहते हो तो भाई आप व्हाट्सएप कर सकते हो 9817896099 पे। इस नंबर पे व्हाट्सएप करके आप डेमो लेक्चर्स लो, आपको डेमो लेक्चर्स सेंड कर दिए जाएंगे, उनको आप आराम से देखो। अगर आपको समझ में आता है, आपको लगता है हाँ यार ये चीज मेरे को अंडरस्टैंडिंग हो रही है टॉपिक्स की, मेरे को क्लैरिटी आ रही है और यहां से मैं पढ़ सकता हूं, तो आप इस कोर्स के बारे में प्लान आउट कर सकते हो। पूरे कोर्स का जो फीस स्ट्रक्चर है दैट इज 3800 रुपीज, जिसमें आपको सारे के सारे वीडियो लेक्चर्स, सारे के सारे मॉक टेस्ट, सारे के सारे topic wise assignment with detail solution मिल जाएंगे। इस कोर्स में आपको quants, LRDI, verbal, static GK, current GK पूरा सिलेबस मिल जाएगा, जिसके बाद आपकी इन एंड आउट सारी की सारी प्रिपरेशन हो जाएगी। ठीक है, तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करके डेमो लेक्चर्स देख सकते हो। एंड ये जो मैंने आपको quants की स्ट्रेटजी बताई है, इसको फॉलो करके शायद आप एक बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट अपने quants में देख पाओगे। तो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। Thank you so much, all the best and take care.